Hello friends, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक। बीएचयू में RET और RET exempt category का एप्लीकेशन फॉर्म सितंबर के लास्ट वीक यानी कि इसी वीक में स्टार्ट होना था, जो कि अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। और क्यों स्टार्ट नहीं हुआ है, इस पर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई है, जो कि ये प्रॉब्लम पर बच्चे बहुत लगभग अप्रैल से ही इस पर सवाल खड़े कर रहे थे। और अभी बीएचयू ने हाल ही में ही तो एक रेजोल्यूशन जारी किया है और ये बीएचयू की ऑनलाइन वेबसाइट पर है, जो और बवाल पैदा कर दिया है, जिसके बाद लोग छात्र धरना तेज़ कर दिए हैं और वो जो परीक्षा नियंत्रक कार्यालय है बीएचयू में, उस पर अपनी मांग कर रहे हैं और कुछ बदलाव पर बात कर रहे हैं, जिसकी वजह से एप्लीकेशन में देरी होने की संभावना है। तो इस पर क्या है, सब कुछ आपको बताते हैं। तो कैसे ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, इसको भी आपको समझाने का प्रयास करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये है बीएचयू की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप देखेंगे ऑनलाइन जो बीएचयू ऑनलाइन वेबसाइट है उस पर ये PhD 23-24 का इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आया था, लगभग एक मंथ होने को है, तो इतना पहले ये आया हुआ है। और ये इसमें लगभग 1000 के करीब सीटें भी थी, जो कि NTA, RET और एग्जेम्प्ट दोनों मोड से भरी जाएंगी, NTA, RET और या एग्जेम्प्ट कैटेगरी जो एग्ज़ाम एग्जेम्प्ट होते हैं। इस पर एक रेजोल्यूशन आया है जिसमें कुल 6 बातें कही गई हैं और वहाँ के जो छात्र हैं, जो धरना दे रहे हैं PhD के छात्र, वो इसको तुगलकी फरमान कहकर संबोधित कर रहे हैं। ज़रूर इसमें कुछ बात होगी और छात्रों को कोई दिक्कत है तभी इस पर इतना बवाल हो रहा है। तो बवाल तो बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर परीक्षा नियंत्रक का जो कार्यालय है उसका घेराव लोग कर रहे हैं और यहाँ तक कि कार्यालय अच्छी तरह से चल नहीं पा रहा है, जिससे कि एप्लीकेशन आने की तो संभावना भी नहीं हो सकती है। अगर सब कुछ सही से चलेगा तभी ये आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो सकता है। तो जो वहाँ के स्टूडेंट होंगे, जैसे जो PhD कर रहे हैं, कुछ सर लोग हैं, और जो वहाँ के बच्चे हैं वो समझ रहे होंगे कि प्रॉब्लम किस तरह की है, लेकिन जो बाहर के लोग हैं उन्हें हम थोड़ा सा समझाने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों ये रेजोल्यूशन है, इस पर आपको पहले से जानकारी मिली होगी। और ये रेजोल्यूशन जो है यूनिवर्सिटी एडमिशन कोऑर्डिनेशन बोर्ड के द्वारा जो तेईस नौ को तेईस नौ दो हज़ार तेईस को मीटिंग हेल्ड हुई थी, उसमें ये पास किया गया है। ठीक है, तो ये रेजोल्यूशन जो फर्स्ट पॉइंट इसमें कहा गया है कि NTA का जो आपका स्कोर होगा उस स्कोर को ये नॉर्मलाइज करेंगे, 50 मार्क्स के स्केल पर ये नॉर्मलाइज करेंगे 8 से डिवाइड करके। जैसे मान लीजिए 400 मार्क्स का एग्ज़ाम है तो ये 8 से डिवाइड करेंगे, जो कि आपका 50 के स्केल में आएगा। ठीक है, तो अब इसमें अब 50 में ये देखेंगे कि आपने कितना नंबर पाया है। कुछ लोग मान लीजिए 400 में 300 अगर पाए रहेंगे तो उनका अगर 8 से डिवाइड करेंगे तो उनका लगभग 35 मार्क्स बनेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये कैलकुलेशन होगी और इसमें जो ज़्यादा नंबर पाएंगे उनको ये आप इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। तो दूसरा रेजुलेशन जो है वो है नेट JRF score पर, इसे भी ये बीएचयू में 50 स्केल पर रखेंगे। ठीक है, जैसे 8 से डिवाइड करके इन्होंने NTA के स्कोर को 50 स्केल में लाया था, उसी तरह ये इसे भी 50 स्केल में लाएंगे, यानी कि 50 स्केल में इन दोनों को लाया जाएगा। अब जो नेट या JRF से रहेंगे उन्हें तो एग्जेम्प्ट कैटेगरी में फॉर्म भरना है, तो एग्जेम्प्ट कैटेगरी वाले जो है वो यहाँ पर इस 50 स्केल के अंतर्गत आएंगे। ठीक है, तो नेट JRF score वाले एग्जेम्प्ट कैटेगरी में अगर हैं तो वो 50 स्केल में आ रहे हैं, अगर वो NTA का एग्ज़ाम देकर उसके थ्रू आ रहे हैं तो उनको प्रॉफिट तीसरे रेजोल्यूशन में मिला है। ठीक है, तो तीसरे रेजोल्यूशन में क्या है, तीसरे रेजोल्यूशन में ये कहा गया है इंक्लूडिंग द मार्क्स या weightage of NET JRF and other national level fellowship the in the academic component. तो यहाँ पर जो जेआरएफ वाले रहेंगे, it was resolve that पाँच marks be awarded to the PhD applicants who are eligible to get JRF, ठीक है, एनी नेशनल एजेंसी से और हैविंग अदर डॉक्टरल फेलोशिप, कोई भी फेलोशिप हो, जो फेलोशिप जेआरएफ के इक्वल हो या जेआरएफ से ग्रेटर हो, बड़ी हो, तो ऐसी कोई भी फेलोशिप है उनको पाँच मार्क्स मिलेगा, ठीक है। यानी कि जो फेलोशिप या जेआरएफ वाले NTA का एग्ज़ाम देकर आएंगे, ऐसे लोगों को पाँच नंबर मिलेगा वेटेज, ठीक है, पाँच नंबर उन्हें प्लस मिल जाएगा। फिफ्टी स्केल में रखने के बाद उनको पाँच नंबर का यहाँ पर वेटेज मिल जाएगा। और मान लीजिए जेआरएफ नहीं है, ओनली नेट है किसी का, तो ओनली नेट वाले जो रहेंगे उनको सेम फिफ्टी के स्केल में तो उनको रखा गया, चाहे वो NTA का एग्ज़ाम दे के आएँ, तो नेट वालों को, ओनली नेट वालों को ढाई मार्क्स का वेटेज मिलेगा। समझ गए आप? यानी कि अगर आप NTA का एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है, NTA का एग्ज़ाम देते हैं PhD के लिए जो CUET है, और आप BHU में एडमिशन लेने आ रहे हैं, तो अगर आप नेट हैं तो आपको ढाई नंबर का वेटेज मिलेगा, अगर आप जेआरएफ हैं तो पाँच नंबर का वेटेज मिलेगा, ठीक है। और आपका मान लीजिए ये दोनों नहीं है तो आपको ये पाँच और ढाई नंबर नहीं मिलेंगे। तो पहला, दूसरा, तीसरा रेजुलेशन हमने आपको बताया। यहाँ पर जो चौथा रेजुलेशन है, इसमें number of candidate to be called for PhD admission interview, ये बवाल पैदा कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने कहा है it was resolve that दस candidates, ten candidates of the particular category, यानी कि general, OBC, SC, ST, EWS and PWD से ये दस कैंडिडेट बुलाएंगे, shall be called for the first seat, ठीक है, and five additional candidates shall be called for successive seats. Successive seat का मतलब है कि जो यूनिवर्सिटी में, में कार्यरत लोग हैं उनका, ठीक है। तो for example there are two seats of general category, ten plus five general category candidates shall be shortlisted for admission interview, ठीक है। यानी कि अगर दो सीट्स हैं, दो सीट पर बुला रहे हैं ये कितने कैंडिडेट, दस कैंडिडेट, ठीक है, तो पाँच गुना कैंडिडेट्स ये बुला रहे हैं, बाकी पाँच जो यहाँ पर सक्सेसिव कैटेगरी से हैं उनको तो बुला ही रहे हैं, तो टोटल टेन प्लस फाइव कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, ठीक है। तो दो सीट पर पंद्रह लोगों को बुलाया जा रहा है। पहले ये चार गुना बुलाते थे, ठीक है, यानी कि अगर दो सीट है तो आठ कैंडिडेट ही ये बुलाएंगे, तो लगभग बारह के करीब ये पहले बुलाते थे, अब पंद्रह बुला रहे हैं। और बच्चों को यहाँ पर प्रॉब्लम किस बात पे है कि इतना एग्ज़ाम वो लोग देते हैं, नेट का एग्ज़ाम दें और फिर यहाँ पर NTA का भी एग्ज़ाम दें, लेकिन उससे उनका कोई फ़ायदा हो ही नहीं रहा है। अगर आप जेआरएफ नहीं क्वालिफाई हैं तो इसका मतलब आप सिर्फ फॉर्म भर दीजिए और देखते रहिए, ठीक है। यहाँ पर आपको इंटरव्यू कॉलिंग हो जाए, ये बड़ी मुश्किल की बात है, ठीक है। तो जो RET एग्ज़ाम सिर्फ देंगे, मान लीजिए उनका नेट जेआरएफ ऐसा कुछ है ही नहीं, उन लोगों को यहाँ पर एडमिशन का मौका कैसे मिल सकता है। और यहाँ पर दो और रिजोल्यूशन है, पांचवा जो कि रिजर्वेशन यहाँ पर आरक्षण को लेकर है, तो रिजर्वेशन तो जैसे यहाँ पर सेपरेटली मैनेज हो रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइन से, वैसे ही चलेगा। एंड रिजोल्यूशन सिक्स है एमफिल वालों के लिए, तो MPhil C S S E I P, यानी कि ये सिर्फ एक सेंटर ऑफ स्टडी है, जैसे कि इस सेंटर ऑफ स्टडी का नाम है social exclusive and inclusive policy, ठीक है। तो ये जो सेंटर है, एमफिल स्टूडेंट कोई भी, ऑल एमफिल स्टूडेंट आप C S S E I P shall be permitted to appear in admission interview, ठीक है। तो इस सेंटर ऑफ स्टडी से जो कैंडिडेट एमफिल वाले हैं वो डायरेक्ट इंटरव्यू में आ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो ये रेजोल्यूशन की नोटिफिकेशन थी हमने आपको बता दिया। अब हम आपको बताते हैं न्यूज़ जो इस समय बहुत ट्रेंड कर रही है कि बच्चों की जो डिमांड्स हैं। तो BHU में इस रूल्स को लेकर PhD के लिए बहुत सारे बवाल हो रहे हैं, तो इनके बारे में भी आपको थोड़ी जानकारी देते हैं।
काशी हिंदू विश्वविद्यालय में PHD प्रवेश की नई नियमावली के विरोध में छात्रों का विरोध प्रदर्शन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। दिन भर छात्रों का विरोध और नारेबाजी परीक्षा नियंत्रक कार्यालय के बाहर चल रहा है। छात्रों का कहना है कि हमने ग्यारह सूत्री मांगों को विश्वविद्यालय प्रशासन के सामने रखा है। जब हमारे मांगों को मानते हुए PHD प्रवेश की नियमावली में सुधार नहीं किया जाता तब तक विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा। तो छात्र इस समय बहुत उग्र हैं और बातें भी फैल रही हैं और सुनी सुनाई बात यह है कि कुल जो परीक्षा नियंत्रक हैं उन लोगों ने भी कहा है कि इसमें सुधार करने पर विचार कर सकते हैं। तो छात्रों ने जो BHU के कुलगुरु हैं उनसे भी शिकायत की और ये ज्ञापन सौंपा था जिसमें ये ग्यारह सूत्री मांग रखी गई थी। जो धरना स्थल पर बैठे छात्र हैं उन्होंने बताया कि हमने PHD एडमिशन के लिए जारी नई त्रुटिपूर्ण प्रक्रिया को अस्वीकार कर अपना विरोध दर्ज कराया है। इन लोगों ने कहा है कि जो नई नियमावली बनी है वह दलित आदिवासी छात्रों के हित में नहीं है। और जो नियम है जो छात्र नाराज़गी जता रहे हैं वो है कि डिपार्टमेंट द्वारा सही तरीके से सीट न निकालना, सीटों की डिटेल सही तरीके से नहीं निकाली जाती। और इन लोगों ने ये भी कहा है कि जो पचास नंबर का यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन वाला नेट जेआरएफ स्कोर का फार्मूला है वो सही फार्मूला नहीं अपनाया गया है। आरक्षण रोस्टर ये लोग सही तरीके से नहीं लागू करते। RET में भी जेआरएफ को अधिक नंबर दिया जाना, ठीक है, यानी कि जो रिसर्च इंटरेस्ट टेस्ट होता है उसमें जो जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट होते हैं उन्हें अधिक नंबर दिया जाता है, इन लोगों का कहना है, ठीक है। ये न्यूज़ है जो हम दैनिक भास्कर से आपको दिखा रहे हैं। सीट के सापेक्ष केवल चार गुना अभ्यर्थियों को इंटरव्यू कॉलिंग का विरोध, ठीक है, तो चार गुना ये लोग विरोध कर रहे थे, बट जिस हिसाब से अब पाँच गुना बुलाया जा रहा है, इंटरव्यू के लिए मौका तो सबको देना चाहिए, क्योंकि जो यूजीसी का गैजेट था उसमें भी कहा गया था कि अगर यूजीसी का गैजेट हो या फिर University का गैजेट हो, उसमें कहा जाता है कि RET या NTA आप क्वालिफाई कर रहे हैं, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाते हैं तो आप क्वालिफाई माने जाते हैं इंटरव्यू के लिए। अब फिर ये इतनी नौटंकी करना, इत-, इतने कम बच्चों को बुलाना, ये सही नहीं लगता है। इससे अच्छा लोग आवेदन ही ना करें। फिर अफिलेटेड कॉलेजों की सीट को नहीं निकाला जाना, यहाँ पर ये अगला पॉइंट है, अफिलेटेड कॉलेज की सीट को नहीं निकाला जाना। तो ये सारे प्रॉब्लम थे। प्रॉब्लम कुछ हद तक लोगों के, लोगों को डर है कि ये एग्ज़ाम, ये इंटरव्यू का जो चयन है या इंटरव्यू के लिए वो बहुत टफ हो गया है। तो ये सारी प्रक्रिया एक प्रकार से देखा जाए टफ तो हो गई है कि इतने टफ टफ एग्ज़ाम क्वालिफाई करके NTA का एग्ज़ाम देकर भी लोग आएंगे, पता लगा उनका नाम ही ना रहे BHU में इंटरव्यू में। तो प्रॉब्लम है इन सब चीज़ों में, और ये एग्ज़ाम टफ हो रहा है इसलिए बच्चों को दिक्कत भी हो रही है। बाकी वहाँ के बच्चे हैं BHU के, वो लोग समझते होंगे किस हिसाब से वहाँ के प्रशासन काम कर रहे हैं, उन लोगों की नाराज़गी भी उसी हिसाब से होगी। तो इस पर हम कुछ नहीं कहना चाहेंगे, ये जानकारी थी। और इतने बवाल के चलते अब PHD का एप्लीकेशन कब कैसे जारी होगा इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता। और बच्चों का धरना प्रदर्शन इसी प्रकार से जारी रहा, यही बवाल चलता रहा, तो एक दो हफ्ते तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। बट देखते हैं, जो भी अपडेट होगी आपको बताएंगे। Thank you so much for watching.